हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं महात्मा गांधी जी के विषय में। भारत के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को पोरबंदर, गुजरात में हुआ था। उनका नाम मोहनदास करमचंद गांधी है। वह भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के महान नेता थे, जिन्होंने आज़ादी की जंग में भारतीयों को एक किया और अहिंसा के मार्ग पर चलकर देश को स्वतंत्रता दिलाने में अहम योगदान दिया। गांधी के मुख्य बिंदु क्या हैं? सत्य और अहिंसा गांधीवादी विचारधारा के ये दो आधारभूत सिद्धांत हैं। गांधी जी का मानना था कि जहाँ सत्य है वहाँ ईश्वर है तथा नैतिकता नैतिकता कानून और कोड इसका आधार है। अहिंसा का अर्थ होता है प्रेम और उदारता की पराकाष्ठा। गांधी जी के अनुसार अहिंसक व्यक्ति किसी दूसरे को कभी भी मानसिक व शारीरिक पीड़ा नहीं पहुंचाता है। महात्मा गांधी की मृत्यु कैसे हुई और किसने की? अगले दिन शाम लगभग पाँच बजे उपवास के कारण कमज़ोर अठहत्तर वर्षीय गांधी को प्रार्थना सभा में जाने के लिए बिड़ला हाउस के बगीचे में उनकी भतीजियों द्वारा मदद की जा रही थी। तभी नाथूराम गोडसे भीड़ से निकला और उन्हें प्रणाम करते हुए गांधी के पेट और छाती में बिल्कुल नज़दीक से तीन गोलियाँ मारी। उसके बाद उनकी मृत्यु हो गई। धन्यवाद।